बहुत से बच्चों के दिमाग में एक डाउट होता है कि क्या सर हम पहली बार में सीडीएस एग्जामिनेशन को निकाल सकते हैं? देखो, आज की वीडियो ना बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है, बहुत लंबी वीडियो होने वाली है, तो ध्यान से सुनना। देखो, ये वीडियो जो रहने वाली है ना, उन बच्चों के लिए रहने वाली है जो सीडीएस 2 2024 में फेल हुए हैं, और या फिर उन बच्चों के लिए रहने वाली है साथ ही साथ जो बच्चे पहली बार सीडीएस का अटेम्प्ट देने के बारे में सोच रहे हैं या फिर पहली बार सीडीएस का एग्जाम देने वाले हैं, CDS 1 2025 का एग्जामिनेशन देने वाले हैं। अगर आप सीडीएस 2 के अंदर भी फेल हुए हैं ना, तो आज की वीडियो ना बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है, ध्यान से देखना पूरी चीज, एक एक चीज जो है सीडीएस एग्जामिनेशन रिलेटेड मैं आज की वीडियो में डिस्कस करने वाला हूं। सो ध्यान से सुनना और नोट्स बना लेना भाई, क्योंकि ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाली है। ये सिर्फ उन बच्चों के लिए नहीं है जो पहली बार अटेम्प्ट दे रहे हैं, उन बच्चों के लिए भी है जो बच्चे फेल हुए हैं लास्ट अटेम्प्ट के अंदर। जो पिछला एग्जामिनेशन हुआ सीडीएस 2 2024 के अंदर अगर आप फेल हुए हैं ना, तो भी ये वीडियो आपके लिए है। अगर आप पहली बार बैठ रहे हैं पेपर के अंदर सीडीएस के, या फिर सोच रहे हैं बैठने के बारे में, आपके लिए तो वीडियो है ही है, ठीक है जी। तो सबसे पहले आप जानिए जरा सीडीएस एग्जाम के बारे में, ठीक है जी। सीडीएस एग्जाम आपका साल में दो बार होता है, ठीक है जी। एक होता है अप्रैल में, जो कि हमारा हो चुका था, एंड एक होता है सितंबर में, ठीक है जी। सितंबर से अब जो अप्रैल वाला हमारा अटेम्प्ट होता है ना, ये अटेम्प्ट, ये अभी हाल ही में आपने ये वाला अटेम्प्ट दिया है, और अब जो हम टारगेट करेंगे वो अप्रैल वाले अटेम्प्ट को करेंगे, ठीक है जी। तो इसके बीच में जो टाइम पीरियड हमारे को मिलेगा that is for around seven month, ठीक है जी। करीब करीब सात महीने हमारे को मिलने वाले हैं, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च और फिर आपका अप्रैल आएगा, ठीक है जी। तो करीब करीब सात महीने हमारे पास है, बहुत बढ़िया टाइम है, बहुत अच्छा टाइम पीरियड है, बहुत जबरदस्त तरीके से हम लोग जो है तैयारी कर सकते हैं आने वाले CDS 1 2025 एग्जामिनेशन के लिए। अब करना क्या है भाई, अब आपको पता है सीडीएस एग्जामिनेशन के अंदर बहुत सारी एंट्रीज होती है जिसके थ्रू आप सीडीएस के अंदर जा सकते हैं, मतलब सीडीएस एग्जाम को क्रैक कर सकते हैं, ठीक है जी। तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो आईएमए होता है एक, जिसको हम इंडियन मिलिट्री अकेडमी कहते हैं, एएफए होता है हमारा, ज्वाइन करने के लिए अलग अलग मोटिव्स होते हैं, कोई आर्मी में, एयरफोर्स में, नेवी में जाना चाहता है तो अलग अलग एंट्रीज होती है जिसके थ्रू आप जा सकते हो, ठीक है जी। आईएमए की अगर हम बात करें, Indian military academy, AFA air force academy and INA Indian naval academy and officer training academy, ठीक है जी। अगर हम इन तीनों की बात करें, अगर आपने एक मेल हो तो आप इन तीनों में से किसी भी एंट्री के अंदर जा सकते हो, वैसे OTA भी ज्वाइन कर सकते हो, लेकिन स्पेसिफिकली अगर बात करें लड़कों की तो सबसे बेहतरीन एंट्रीज होती हैं आईएमए, एएफए एंड आईएनए। तो आपको मैं कहूंगा कि आप लोग इनके लिए पहले ट्राई करें, अगर नहीं होता तो OTA भी ट्राई कर सकते हैं पहले, लेकिन आपने क्या करना है, इनके ऊपर जो है कोशिश करनी है, आईएमए, एएफए एंड आईएनए। इसके लिए सबसे पहले सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या होती है, that is math. Math जो है ना भाई, इसके बिना इस, इसके बिना आप जो है ये ना ही आईएमए निकाल सकते हैं, ना ही एएफए, ना ही आईएनए। OTA आप कर सकते हैं अगर आपका इंग्लिश एंड जीएस का पार्ट अगर स्ट्रांग है, या फिर आपके पास मैथ्स नहीं है, आर्ट्स बैकग्राउंड से या मैथ आपका वीक है, तो आप OTA लेके भी के लिए भी ट्राई कर सकते हैं, ठीक है जी। OTA दोनों के लिए ओपन है, चाहे वो मेन हो चाहे वो वुमेन हो। वुमेन के लिए इकलौती एंट्री है सीडीएस एंट्री के थ्रू। अगर आप आर्म फोर्सेस ज्वाइन करना चाहते हो तो इकलौता वे है, इकलौता तरीका है जिसके थ्रू आप जो है ज्वाइन कर सकते हैं इंडियन आर्म फोर्सेस, ठीक है जी। सिर्फ इकलौता तरीका है, ठीक है जी। आगे बढ़ते हैं, अब हमारी चीजें आती है नेक्स्ट, ठीक है जी। कट ऑफ की अगर हम बात करें, कट ऑफ क्या एक्सपेक्टेड हो सकती है उसके ऊपर ही बात करेंगे। हर एक चीज जो है ना डिटेल में मैं यहाँ पर एनालिसिस करूंगा, हर एक चीज जो हम डिस्कस करेंगे इस एग्जामिनेशन से रिलेटेड, ठीक है जी। फोकस करना आपने। एएफए अगर आपने टारगेट किया है तो यहाँ पर जो 140 से 145 देखने को मिल सकती है आपकी यहाँ पर कट ऑफ। आईएमए 125 से 135, आईएनए 115 से 120, OTA 95 से 100 के बीच में। अब बात आती है बुक्स की। देखो बुक्स के अंदर मैं बात करूं स्पेसिफिकली तो सबसे बड़ा जो ब्रह्मास्त्र आपके पास होता है that is NCERTs. NCERTs तो भाई मैंडेटरी है। यहां पर अगर आप एग्जामिनेशन को टारगेट कर रहे हो ना तो एनसीईआरटी को तो अपना गुरु मान ही लो, ठीक है जी। सबसे इंपॉर्टेंट क्या होता है ना, बेसिक चीजें भूल जाते हैं। नींव होती है ना, नींव, ये नींव है आपके एग्जामिनेशन की। एनसीईआरटीज को तो कवर करना ही करना है, बट सर हमने क्या सिक्स्थ लेवल से शुरू करना है? बहुत सारी वीडियोस के अंदर हमने देखा है कि छठी क्लास से हमने जो है शुरू करना होता है, six, seventh, eighth, nine, tenth, eleven, twelfth, ऐसे तो बहुत टाइम पीरियड लग जाएगा। नहीं भाई नहीं, आपको स्पेसिफिकली बताऊंगा कि कौन कौन से सब्जेक्ट्स के लिए कहां कहां से आपने एनसीईआरटी कवर करनी है, ठीक है जी। तो अगर हम साइंस की बात करें, साइंस के लिए फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो, यहां पर अगर मैं बात करूं तो नाइन्थ एंड टेंथ की सिर्फ आपने एनसीईआरटी है जो कवर करनी है। वहीं अगर हम बात करें, वहीं अगर हम बात करें ज्योग्राफी के पोर्शन की, तो टेंथ और इलेवेंथ की आपने एनसीईआरटी है जो कवर करनी है। वहीं अगर हम बात करें हिस्ट्री पोर्शन की, तो इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ लेवल की है जो एनसीईआरटी हमने कवर करनी है, ठीक है जी। नेक्स्ट आगे मूव करते हैं हम। यहाँ पर पॉलिटी की अगर मैं बात करूं, पॉलिटी के लिए सबसे पहले बंदा बोलता है कि सर एम लक्ष्मीकांत सिर्फ हमने पढ़नी है क्या? देखो एम लक्ष्मीकांत एक सबसे बड़ी गुरु है, उसके बाद पॉलिटी खत्म ही है एक तरह से समझ लो, एम लक्ष्मीकांत अगर आपने कर ली। लेकिन अगर आप पहले पढ़ने बैठोगे ना एम लक्ष्मीकांत, तो तुम्हारे धुएं निकल जाएंगे दिमाग के। तो इसलिए आपको क्या करना है, पहले अपने माइंड को ना मैच्योर करना है, मतलब आपने क्या है बेसिक चीजों से शुरू करना है, सीधा एडवांस लेवल पे नहीं जाना। जिम जाते हो पहले दिन में थोड़ी बीस बीस का डंबल मारने शुरू कर देते हो, ठीक है ना, पहले पांच से शुरू करते हो ना, वैसे ही सेम लेवल है यहाँ पर। पहले हमने बेसिक पे जाना है, फिर एडवांस लेवल पे जाना है। तो बेसिक्स के लिए हमने है जो सबसे पहले इलेवेंथ क्लास की एनसीईआरटी कवर करनी है पॉलिटी के लिए, ठीक है जी। नेक्स्ट अगर हम बात करें साइंस सेगमेंट की, साइंस सेगमेंट की अगर मैं बात करूं और स्पेसिफिकली सिर्फ फिजिक्स की, तो यहां पर अब जो मैं बात बता रहा हूं ना बहुत इंपॉर्टेंट है। अब यहां पर क्योंकि मैं आपसे इंपॉर्टेंट चैप्टर्स डिस्कस करने वाला हूं as a beginner, as an intermediate, at an advance level, यहां पर सबसे इंपॉर्टेंट होती है कि सर करना क्या है, कहां पे हमने ज्यादा फोकस देना है, कहां पे ज्यादा स्ट्रेस देना है, जिससे हम जो है ज्यादा अच्छा स्कोर कर सके हमारे एग्जामिनेशन के अंदर। सो अगर मैं बात करूं फिजिक्स की, तो फिजिक्स के अंदर कौन कौन से चैप्टर्स है जिसके ऊपर आपने स्ट्रेस देना, यहां से क्वेश्चंस पेपर के अंदर आएंगे ही आएंगे, मैंडेटरी वाला काम है ये कि पेपर के अंदर जब आप लास्ट ईयर पेपर देख लो, उससे पहले का देख लो, उससे पहले का देख लो, इनमें से क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे मिलेंगे। और मेजर क्रंच होता है ना, करीब 30 से 32 क्वेश्चंस आपके जो हैं आपको पेपर के अंदर सिर्फ साइंस से ही देखने को मिल जाएंगे, ठीक है जी। तो साइंस के ऊपर बहुत फोकस होना चाहिए आपका, ठीक है जी। तो साइंस के अंदर सबसे पहला चैप्टर इज मोशन, उसके बाद electricity, sound, work energy power, gravitation, optics, ये चैप्टर्स को अपने ध्यान देना ही देना है। फिर हम बात करें अगर केमिस्ट्री की, तो केमिस्ट्री के अंदर हमने फिजिकल केमिस्ट्री, ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक, ये इन तीनों पोर्शंस के ऊपर ध्यान देना ही देना है। क्योंकि ये ना मैं आपको क्या ये जो चीजें बता रहा हूँ ना, एग्जामिनेशन के अंदर इनसे क्वेश्चंस बनने ही बनने हैं। तो वो होता क्या है ना, हमें पता तो होता है कई बार बहुत सारी चीजें, बट हम लोग ना उसको नजरअंदाज कर देते हैं कि ये ये चैप्टर तो हो यार, ये तो कर लेंगे, हो जाएगा। नहीं भाई नहीं, आपको साथ ही साथ नोट डाउन करो और उनके ऊपर स्ट्रेस दो यार। हर एक चीज को ना डिटेल में पढ़नी है, because level ना धीरे धीरे बढ़ता जा रहा है, आप कुछ भी चीजें छोड़ नहीं सकते, आपको बिल्कुल बेसिक से कवर करना है। अगर आप फेल भी हुए ना तो एक बार फिर से शुरू होना है, बेसिक से शुरू होना है। ये नहीं कि मुझे आता है, आता आपको कुछ नहीं है, यही दिमाग में लेके बैठना आपने कि मुझे कुछ नहीं आता, मैं लर्निंग फेज में हूँ यार, मुझे सीखना है, नया सीखने आया हूँ। अगर आप ये सोच के बैठोगे क्लास में कि मुझे सब कुछ आता है तो पेपर फिर नहीं निकलेगा। कुछ सीखने की चाह होनी चाहिए, एक विल होनी चाहिए आपके अंदर कि मुझे क्रैक करना है, ऑलिव ग्रीन यूनिफॉर्म, मुझे अपनी वर्दी पहननी है, वो ऑलिव ग्रीन यूनिफॉर्म पहननी है, अपनी छाती के ऊपर चाहिए है मुझे, ठीक है ना। तो नेक्स्ट अगर हम बात करें बायो की, तो बायो के अंदर हमने जो चैप्टर्स के ऊपर स्ट्रेस देना है, फोकस करना है ना, दैट इज सेल, टिश्यूज और हेरिडिटरी एवोल्यूशन, ठीक है जी। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं आपसे, that is diseases and vitamins, ठीक है जी। ये कुछ पोर्शंस है बायो के, बिकॉज बायो ना एक बहुत स्पेक्टेकुलर कह सकते हो आप, बहुत अच्छा सब्जेक्ट है जो आपको एग्जामिनेशन में स्कोर करने को बहुत मतलब हेल्प करता है, ठीक है जी। तो बायो को ना बच्चे क्या करते हैं, निग्लेक्ट कर देते हैं, बहुत डिफिकल्ट समझते हैं, लेकिन एग्जामिनेशन में ना यूपीएससी इससे बहुत क्वेश्चंस पूछती है, तो आपकी बहुत हेल्प होने वाली है अगर आप बायो के ऊपर फोकस करेंगे। एंड ये स्पेसिफिक चैप्टर्स आपको मैंने बताए हैं, इससे स्टार्ट करो, ये बेसिक लेवल्स होते हैं, इससे एनसीईआरटी से करना अपना शुरू करो। एंड इनको अगर आपने कवर किया, फिर मैं एडवांस लेवल के अंदर हमको आपको बताएंगे कि कैसे कवर करना है। अब एडवांस लेवल के लिए, चाहे वो किसी भी सब्जेक्ट की मैं बात करूं, एडवांस लेवल के लिए आपने कैसे प्रिपरेशन करनी है, कितनी करनी है, सर हम पढ़ाई करें कैसे, बुक्स तो आपने हमें बता दी, इंपॉर्टेंट चैप्टर्स भी हमने पढ़ा दिया, लेकिन अगर हमारे को अभी कुछ भी नहीं आता या हमें कुछ आता है लेकिन हमारे को गाइडेंस की जरूरत है, तो हम वो कैसे करें, उसके लिए आप लोगों के लिए मैं बता दूं कि हम लोगों ने पूरा आप लोगों के लिए एक एडवांस कोर्स निकाला है, जो कि आप कह सकते हो इंडिया का सबसे प्रीमियम बैच रहने वाला है। ठीक है जी CDS 1 2025 के लिए। अगर आप CDS 1 2025 टारगेट कर रहे हैं ना तो ये बैच है आपके लिए। इस बैच के अंदर आपके लिए हर एक टीचर जो है, बहुत एक्सपीरियंस्ड है। ठीक है जी पंद्रह पंद्रह साल के एक्सपीरियंस टीचर्स रखे हुए हैं। अजय बेनीवाल सर यहाँ पर आपको जो है मैथ्स पढ़ाएँगे और साथ ही साथ अर्पित सर, दोनों ही टीचर्स मैथ्स के मास्टरमाइंड है भाई, कोई जवाब ही नहीं है। ठीक है जी, इसके अलावा अगर मैं बात करूँ साइंस की, Shailendra sir physics chemistry bio पंद्रह साल का एक्सपीरियंस, शानदार तरीके से आपको जो है फिजिक्स केमिस्ट्री बायो कराएँगे, पूरा साइंस का सेक्शन आपको ओपी करा देंगे। वहीं अगर मैं बात करूँ जीएस के पार्ट की, करंट अफेयर्स एंड पॉलिटी मैं आपको पढ़ाऊँगा, एंड हिस्ट्री और ज्योग्राफी आपको SK sir Sunil Kumar Gupta sir आपको पढ़ाएँगे, एंड इंग्लिश के लिए आपको गौरी मैम है जो कि यहाँ पे पढ़ाएगी। सो, इस बैच के बारे में बात कर लेते हैं। बैच का नाम है SHERSHAH BATCH। ठीक है जी, अगर आप टारगेट कर रहे हैं I M A, I N A, A F A और OTA, सारी चीजें आप टारगेट कर रहे हैं, मतलब मैथ्स भी पढ़ना है आपने एंड जीएस का पार्ट और इंग्लिश भी कवर करना है, तो ये बैच आपके लिए। इसके अंदर जो है live classes, doubt clearing sessions, recorded sessions, PYQ सब कुछ कवर होगा, पीडीएफ भी मिलेगी आपको और डीपीपीज भी आपको मिलेंगे। बैच का प्राइस जो है ना वो सबसे बेहतरीन है। सात महीने का कोर्स, सेवन मंथ्स का कोर्स आपको सिर्फ मात्र चार हजार रुपए मिलने वाला है, एंड ये पहले 500 बच्चों के लिए होने वाला है। फर्स्ट 500 स्टूडेंट्स के लिए प्राइस है, ऑफर प्राइस, इसके बाद ये चेंज हो जाएगा बैक टू 4500। लेकिन मैं आपको गारंटी दे रहा हूं, अगर आपने बैच से पढ़ाई करी तो आपका पेपर क्लियर करने से कोई नहीं रोक सकता यार, क्योंकि ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या होते हैं, मेंटर्स, जो टीचर्स होते हैं ना, वो सबसे ज्यादा रोल प्ले करते हैं आपके एग्जामिनेशन को क्लियर करवाने में। Because खुद भी पढ़ सकते हो आप, ऐसा कोई नहीं है कोई नहीं पढ़ सकते, बट वो क्या करते हैं ना, आपसे अपना एक्सपीरियंस शेयर करते हैं, आपको एक रोड मैप देते हैं कि भाई इस रास्ते पे चल, यहां पर आपको जो है विक्ट्री मिलेगी। ठीक है जी, तो सबसे पहले मैं बात बता दूं, ये बैच फोर थाउजेंड रुपीज का, अगर आपने I M A, A F A, O T A and I N A चारों टारगेट करने हैं तो ये बैच आपके लिए। वहीं अगर मैं बात करूं, अगर आपने सिर्फ, सिर्फ OTA टारगेट करना है कि भाई आपने मैथ्स नहीं पढ़ना है, तो आपके लिए रहने वाला है course that is SHERSHAH again, but इसका बैच प्राइस जो है that is 2500। ठीक है जी, पच्चीस सौ रुपए का बैच रहने वाला ही है। इसके अंदर भी सेम चीज होगी, बट यहां पर मैथ्स की क्लासेस नहीं होंगी, इसके अंदर सिर्फ जीएस की क्लासेस होंगी, मैथ्स नहीं होगा। अगर आपने मैथ्स भी लेना है, मैथ्स के साथ कोर्स पढ़ना है, तो that is four thousand rupees. दोनों ही बैच बहुत प्रीमियम है। अगर आपके पास मैथ्स नहीं है, मैथ्स वीक है, या अगर आप मैथ्स नहीं पढ़ना चाहते हैं, तो यहां पर आपके लिए जो बैच है that is For OTA twenty five hundred rupees ठीक है जी? तो दोनों ही प्रीमियम बैच है, दोनों का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में है। SSBGUIDE App जो है हमारी, आपने खरीदना कैसे ये batch, that is SSB guide app जो है वो आप डाउनलोड करेंगे, वहां पर आपको जो है शो कर रहा होगा CDS 1 2025 के लिए बैच, SHERSHAH BATCH का नाम है, ठीक है जी, SHERSHAH OTA के लिए एंड SHERSHAH जो है पूरा कंप्लीट सीडीएस के लिए, दोनों ही चीजें आपके पास अवेलेबल है। तो दोनों में से कोई भी बैच आप जो आप लेना चाहते हैं तो आप ले सकते हैं, ठीक है जी। सो SSB GUIDE आप डाउनलोड करिए एंड कोर्स जो है वो लाइव हो चुका है, फटाफट से जाके बाय कर लीजिए। This is the right time. अगर आप सीरियसली पढ़ाई करना चाहते हैं, CDS 1 2025 को क्रैक करना चाहते हैं, तो this is the course for you, ठीक है जी। मूविंग फॉरवर्ड हम जो है दोबारा अपने कोर्स के ऊपर बात करते हैं। ज्योग्राफी के सेक्शन की अगर मैं बात करूं, ज्योग्राफी के सेक्शन की अगर मैं बात करूं, यहां पर ज्योग्राफी के सेक्शन की अगर मैं बात करूं तो इंपॉर्टेंट चैप्टर्स क्या है, that is clouds, tropic of Cancer and tropic of Capricorn. इसके अलावा सॉइल और क्लाइमेट आपने कवर करना है। ये कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है जो आपने कवर करने ही करने हैं। एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत रेलेवेंट है यार ये। इसके अंदर से एग्जामिनेशन के अंदर क्वेश्चन आपको डेफिनेटली देखने को मिलते ही मिलते हैं एंड आप याद करेंगे पेपर में जब बैठेंगे यार, मैं बार बार बोल रहा हूं एक्सपीरियंस काउंट होता है आपका, ठीक है जी। पंद्रह पंद्रह साल से टीचर्स आपको टीच करा रहे हैं, वो डिफेंस की कैटेगरी के अंदर जो टॉप रिजल्ट्स प्रोड्यूस करे हमने, ठीक है जी। नेक्स्ट अगर हम बात करें that is railway zone. Next is national highway, golden quadrilateral, ocean current, tiger reserve and biosphere reserve, atmospheric layer, sea ports. ये इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है जो आपको कवर करने ही करने हैं यार। नेक्स्ट अगर हम बात करें that is current affair की। करंट अफेयर एक इंपॉर्टेंट चंक होता है आपके एग्जामिनेशन के अंदर, ठीक है जी। 15 से 20 सवाल आपको जो करंट अफेयर के देखने को मिलेंगे पेपर के अंदर। तो अगर हम बात करें स्पोर्ट्स की, ये एक इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है, हॉट टॉपिक होता है, इससे पेपर में पूछा जाता है। डिफेंस रिलेटेड क्वेश्चंस आते हैं, national news, international news, awards, ठीक है जी, इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटीज, ये कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स होते हैं। ये सब आपको कवर कराएंगे SHERSHAH BATCH के अंदर, जो कि CDS 1 2025 के लिए बेहतरीन बैच रहने वाला है, ठीक है जी। नेक्स्ट अगर हम बात करें that is English. English के अंदर आपको जो है ना रीडिंग से 40 क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, वोकैब ईडियम से, ग्रामर से, ठीक है जी। गौरी मैम आपको एक नंबर ओपी करा देगी ये चीज, एंड रेन मार्टिन जो बुक है हमारी उससे आपने जो है इसको तैयार करना है और गौरी मैम पे भरोसा रखना है। एक नंबर तरीके से आपको जो है क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। इस बार जो है nda के एग्जामिनेशन में भी सारे क्वेश्चंस आपको जो है आउट ऑफ 50 यहाँ पे कह सकते हो 40 क्वेश्चंस आपको देखने को मिले थे गौरी मैम के कराए हुए। सीडीएस में भी देख लेना, धुआं ना कर दिया था मैम ने, ठीक है जी। चलिए नेक्स्ट हम बात करें मैथ। मैथ तो भाई यहाँ पर है ही है, अर्पित सर और अजय बेनीवाल सर का एक नंबर, कहने की जरूरत ही नहीं है। जो बच्चे पढ़े हुए हैं, जो बच्चे जानते हैं, उनको पता है कि भाई उनसे ऊपर मैथ्स का लेवल टच ही नहीं कर पाया कोई, ठीक है जी। अब यहां पर मैथ्स का सेगमेंट जो है ना दो पार्ट्स के अंदर डिवाइडेड है, अर्थमेटिक, अलजेब्रा जो कि 40% आपका एग्जामिनेशन का मैथ्स का पोर्शन कवर करता है, एंड एडवांस मैथ जो कि 60% होता है आपका, ठीक है जी। अब बात आती है कौन कौन से चैप्टर्स हमने कवर करने हैं भाई, एडवांस मैथ्स में कौन से आते हैं एंड <coughs> अर्थमेटिक और अलजेब्रा के कौन कौन से होते हैं। देखो अर्थमेटिक और अलजेब्रा जो कि 40% होता है आपका, वो कौन कौन सा सेगमेंट्स है, कौन कौन से चैप्टर्स है जो ये कवर करते हैं। That is ये इंपॉर्टेंट चैप्टर्स है सारे के सारे, number system, LCM HCF, power roots decimal, work and time, time and distance, average, percentage, ratio and proportion, profit and loss, simple interest and compound interest, logarithm, quadratic, factor, linear equations and sets. ये आपका जो है अलजेब्रा और अर्थमेटिक का जो है पोर्शन कवर करता है and that is 40% of your maths exam, ठीक है जी। वहीं अगर हम बात करें एडवांस मैथ्स की, एडवांस मैथ्स जो कि 60% आपका एग्जामिनेशन का कवर करता है, इसके अंदर कौन कौन से चैप्टर्स आते हैं, that is height and distance, trigonometry, geometry, mensuration and stats. ये इंपॉर्टेंट चैप्टर्स होते हैं जो कि 60% होता है आपके एग्जामिनेशन का। सो ये चीज आपको जो है बिल्कुल आसान बनाने के लिए SHERSHAH BATCH लॉन्च किया है हमने, जो कि SSB GUIDE App के ऊपर अवेलेबल है। तो आपने बस क्या करना है, कुछ नहीं करना ज्यादा, सिर्फ SSB GUIDE App download करनी है एंड वहां पर जो है SHERSHAH BATCH for CDS 1 2025 के लिए डाउनलोड करना है। फटाफट से खरीद लो, सिर्फ 4000 रुपीज का है ये बैच एंड बहुत, मैं आपको गारंटी दे रहा हूं, अगर आपने बैच देख लिया, पढ़ लिए इससे, तो आपका सिलेक्शन कोई नहीं रोक सकता भाई, कोई भी नहीं रोक सकता। आपकी यूनिफॉर्म सिर्फ एक बैच दूर है, आप ये समझ लो। और क्या है, कॉस्ट भी कुछ नहीं है भाई, 7 महीने का कोर्स सिर्फ आपको 4000 रुपए में मिल रहा है। 4000 रुपए में क्या होता है भाई, इससे ज्यादा की तो तुम एक जीन्स खरीद लेते हो आज के टाइम पे, एक पार्टी करने जाते हो ना तो वो इससे ज्यादा महंगी हो जाती है। लेकिन अपनी पढ़ाई के ऊपर जो कि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है, अपने ऊपर इन्वेस्ट करना। अगर आप अपने ऊपर नहीं इन्वेस्ट कर रहे, कोई बेनिफिट नहीं, आप ग्रो नहीं करोगे। लाइफ के अंदर कुछ करना है, अगर 4000 रुपये मात्र देकर आपकी इंप्रूवमेंट होती है, आपकी वर्दी आपको जो है एक कदम पास आ जाती है, तो इससे बड़ा मौका आपको जो है नहीं मिल सकता, ठीक है जी। अब CDS 2 2023 का एग्जांपल ले लेते हैं। सिर्फ अलजेब्रा, ट्रिगो एंड ज्योमेट्री से ही 67 क्वेश्चंस आपके बने थे मैथ्स के। अलजेब्रा, ट्रिगो एंड ज्योमेट्री से सिर्फ 67 क्वेश्चन आपको डायरेक्ट देखने को मिले थे भाई, सिर्फ ये पोर्शन से ही। तो आप देख सकते हो ये पोर्शन को आसान बनाने के लिए आपके लिए अर्पित सर और अजय बेनीवाल सर जो है आप मौजूद है, ठीक है बच्चे। सो ये आपका रोड मैप है अगर आप CDS 1 2025 को क्लियर करना चाहते हैं। इसके लिए हम लोग आपके साथ हैं, आपको भरोसा करना है, ट्रस्ट करना है एंड I assure you कि इस बार का एग्जामिनेशन आप क्लियर करेंगे एंड आईएमए में या फिर OTA में या फिर एएफए में या आईएनए में जो भी आपका सपना है अपने आप को जरूर पाएंगे। ठीक है बच्चे, सो I hope आपको वीडियो पसंद आई, पसंद आई तो लाइक जरूर करना एंड अगर आप इस चैनल के ऊपर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा। आपसे मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।